हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि फ़र्स्ट टाइम जब हम Kali Linux को इंस्टॉल करते हैं तो उसके बाद जब हम किसी भी सॉफ्टवेयर को उसमें इंस्टॉल करते हैं तो हमारे पास एक मैसेज आता है unable to locate package check install, या चेक इंस्टॉल की जगह यहाँ पर कोई और भी एप्लीकेशन हो सकता है, राइट। तो इस तरह के एरर्स जब भी हमारे सिस्टम में आते हैं तो इस तरह के एरर को हम कैसे फिक्स करते हैं, राइट, तो इस वीडियो में हम यही देखेंगे। तो इस तरह के एरर को फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको कमांड टाइप करना होगा सूडो, फिर नैनो, फिर उसके बाद ईटीसी, फिर उसके बाद एपीटी, फिर उसके बाद सोर्सेस डॉट लिस्ट, राइट, इसको ओपन करना होगा एंड जस्ट यहाँ पर डाउन आना होगा। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एक कमांड को पेस्ट करना होगा, राइट, जैसे कि dev H T T P H T T P dot Kali, right, dot O R G slash Kali Kali rolling. आपको इसको एज it is type करके लिखना होगा, राइट, सी राइट, इतना ला आपको टाइप करना होगा। फिर उसके बाद इसको सेव करना होगा। फिर उसके बाद आपको सूडो एप्ट, उसके बाद अपडेट कर देना होगा सिस्टम को, राइट। एंड ये देखिए यहाँ पर ये फाइनली मेरा सक्सेस हो चुका है। अब मैं again sudo apt install check install command को फिर से टाइप करता हूँ एंड हिट इंटर करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये मेरा इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है, राइट। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक see you soon, good bye.